नमस्का ब्लू लाइट जो हमारे मुबाइल फोन्स हमारे लाप्तॉप स्क्रीन्स एमिट करते हैं उसका सीधर प्रभाव अमारे आपोप पर नीद पर और हमारे स्वास्त पर पढ़ता है इस ब्लू लाइट एमिशन को हम किस तरहे प्रिवेंट कर सकते हैं जिससे हम अपने sleeping pattern को और अपनी overall health को अच्छा रख सकते हम अपने mobile phone से laptop का consumption है उसको हम नहीं reduce कर सकते हैं बट उसको किस तरह हम manage करें जिससे हम अपनी आखों को healthy रखें हम सभी के mobile के अंदर एक feature होता है जिसे blue light emission का feature होता है उसको हमें हमेशा switch on करके रखना होता है अनदर कि जब भी हम continue mobile phone use करें उसका जो brightness है उसको अगर हम थोड़ा कम रखेंगे तो भी हम अपनी आखों को healthy और इस blue light के emission से बचा के रख सकते है एक पहुत easy से exercise होती ही जो आखों को अगर हम regularly उसके त्वारा करेंगे तो हम अपनी आखों को अच्छा रख सकते हैं इसको 20-20-20 rule का जाता है कोई भी object 20 meters apart 20 seconds के लिए और हर 20 minutes में अगर हम उसको practice करेंगे तो हम अपनी आखों को healthy रख सकते हैं अगर आप regularly 8-10 गंटे regularly mobile phones चे लापटॉप को use करते हैं तो एक आदत और अच्छी से आप सुधार सकते हैं कि हर एक गंटे में अपनी आइस को ठंडे पानी से wash करें या फिर अपने पास होई कोई घीला कपडा रखे कोई स्वाब रखे और उससे अपनी आइस को थोड़ी देर में clean करते हैं उसके हलका ठंडक देते रहें ऐसा करने से जो कई लोगो को आखों के अंदे dryness का feeding होता है आखों में से पानी आता है या आखे जल्दी लाल हो जाती है अगर वो इस तरह की practice को regularly करते रहेंगे तो अपनी आखों को वो healthy रख सकते हैं आखे जित्ती problem हो रहें तो उसको आप देखेंगे कि उन लोग को बहुत जल्दी migraine या headache का भी problem होता है तो अगर आप अपनी आखों को ठक ठक रखेंगे उसको timely उसको cold देते रहेंगे coldness मिलती रहेगी तो वो इस तरह के जो symptoms है migraine headache उनसे भी वो अपने आपको बचा कर रख सकते हैं तो पे overall आप benefit मिलेगा. Perform this and stay healthy.